हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Davangere sugar limited पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में क्या कुछ करना चाहिए आपको, कैसा माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है और इस स्टॉक की बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो हम इस वीडियो में कवर करने वाले। वीडियो को पूरा जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। यहाँ पे भाई आप सभी को पता ही है कि भाई ये एक शुगर स्टॉक है, मतलब शुगर से रिलेटेड, और आप सभी को पता है कि भाई जो बजट में अनाउंसमेंट हुई है उसके बाद जो शुगर से रिलेटेड स्टॉक है, जैसे कि भाई बजाज हिंदुस्तान है, you are sugar है, तो भाई उनमें अच्छा माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है। इस स्टॉक में भी अच्छे माहौल बनने की शुरुआत हो गई है। क्यों हो गई है वो चीज़ें मैं आगे आपको बताने वाली हूँ और आप सभी को पता भी होगा, नहीं भी पता तो मैं आपको बता दूँ, इसके वेस्टेज से जो होता है उससे इथोल इथेनॉल बनता है और इथेनॉल का आपको पता ही है कि क्या कुछ काम होता है। अब इस स्टॉक में भाई माहौल अच्छा बनता हुआ नज़र आ सकता है। क्यों आ सकता है, चार्ट पे भी हम बात करेंगे। और इस स्टॉक के, इस कंपनी के बहुत सारे ऐसे लक्ष्य हैं जो अब वो हिट करने वाली है। इसका मेन मोटिव एक है कि भाई मक्का ये ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में खरीदने वाली है और अनाज से एथिलीन की उत्पादन होता है और सरकार से अनुमति मिल ही गई है, जिससे कि भाई जो इथिलीन स्टॉक हैं उन पे आप नज़र बना के रख सकते हो। उनमें से हमारा एक जो Davangere है, ये स्टॉक है, ये भी है। और मैं क्यों कह रही हूँ नज़र बना के रख सकते हो, क्योंकि चार्ट भी हमें इंडिकेशन दे रहा है और साथ ही में यहाँ पे जो भाई अनाज से बनता है इथेनॉल, उसके भाई मतलब ज़्यादा मात्रा में भारत में सेवन, थर्टी सेवन परसेंट अनाज से इथेनॉल, इथेनॉल बनाया गया है। और फिलहाल 2024 और 25 में भाई इथेनॉल से आधारित जो बना है अनाज से इथेनॉल, उसका 51% इसका भाई हिस्सा है, कंपनी का नहीं भाई अनाज का कह रही हूँ मैं, ठीक है। इसका भी मोटिव है कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में ये मक्का परचेज करे। अब हम चार्ट पे बात करते हैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने सारे कवर कर दिए हैं। चार्ट पे अगर आप देखोगे स्टॉक में एक राउंडिंग टॉप बन रहा है, राउंडिंग टॉप बन के यहाँ पे आप एक तरीके से कह सकते हो डबल बॉटम बन रहा है। डबल बॉटम से यहाँ पे प्लिंथ आपको देखो कंटिन्यू गिरावट के बाद आपको प्लिंथ बनती हुई नजर आ रही है ना, यहाँ पे यहाँ से सपोर्ट लेने की ये कोशिश कर रहा है। तो भाई अगर यहाँ से सपोर्ट लेता है तो अच्छी बात है, फिर से स्टॉक में पॉजिटिव माहौल आपको देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे जो पहला टारगेट रहेगा वो रहेगा 8.12 का। अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो भाई फिर ऊपर के लेवल आपको देखने को मिलेंगे, सेकंड देखने को मिलेगा 9.15 का। तो यहाँ से रिकवरी दिखाता है तो ये टारगेट आपको हिट होते हुए नजर आ सकते हैं। बाकी यहाँ पे एक सपोर्ट जोन है जो कि आपको नजर आ रही होगी, सेवन पॉइंट ज़ीरो फोर से, और नीचे का भी लेवल मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पे ये रहेगा सिक्स पॉइंट सेवन टू का। ये सपोर्ट है, इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। और किस किस ने अपने इस स्टॉक में पोजीशन बना रखी है या फिर आप बनाना चाहते हो तो comment करके जरूर बताना। और फ्रेंड्स, इस वीडियो का motive only for education purpose है, मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती कि आप इस स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।